2008 में जो मुंबई पर हमला हुआ उससे हम सभी वाखिव हैं कि कैसे पाकिस्तानी आतमवादियों ने पूरी मुंबई को ही नहीं बल्कि पूरे देश को हिला कर रख दिया था कैसे इन आतमवादियों ने इस घटना को अंजाम दिया हेलो फ्रेंट्स मैं शिखा दो हजार बीस में जी फाइब आपके लिए फिर एक पर चपिस गया की कहानी को नेट सिरे से लेकर आया है इस बार एनस जी यानि की नेशनल सेक्योर्टी गार्ट को सेंटर में रखा गया ह सिरीज में दिखाया गया है कि कैसे एनस जी ने इस खतरना को अपरेशन को अंजान दिया सिरीज की कहानी शुरू होती है एनस जी की कुछ मागों को लेकर एनस जी का कहना है कि उन्हें अच्छी सुभधाय चाहिनी जिससे वो अपने प्रैक्टिस और बहतर कर सकते इस आतमवादी था जो जिन्दा पकड़ा गया इस सिरीज के आठ एपिसोड है सिरीज 20 मार्च को जी फाइट पर रिलीज हो चुकी है यह सिरीज मीडिया पर भी सवाल भड़े करती है कि कैसे मीडिया के इल्ला परवाही ने कहीं ना कहीं इन आतमवादियों को फाइला अब वो अपनी चाले बदलते रहते हैं अगर इस हमले की मीडिया में लाइब कवरिश ना की होती तो शायद कुछ रोगों की जानी बच रहते हैं यह सिरीज हमारे सिस्टम पर भी सवाल खड़ी करती है कि कैसे इतना बड़ा हमला होनी के बाद भी हमारे निता लेट करते रहें और एनस जी को तिली से मंबई आने में देर होती रही सिरीज की कहानी संधीप उनीथन की लिखी हुई किताब प्लैक प्रोनेडो पर आधारत है देखो वैसे तो 26 जैसे संवेदन शिर्व मुट्टे को लेकर तेरा डॉक्यमेंटरी पांच फिल्में दो शाट फ इस सिरीज में लीड रोल में नजन आएंगे अरजुन बाजबा, अरजुन बिजलानी, विबेग दयार वैसे तो आप जब घर में ही उनगे और घर में ही रहिएगा क्योंकि बाहर जानी सकते अगर आप गय तो कुरोना तो आपको एक पार को बचा लेगा लेकिन पुलिस क अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजेगा सबस्क्राइब कीजेगा जादस जादस शेयर कीजेगा मिरती हूं अगली वीडियो के साथ तक तक के लिए रागला